चलिए बच्चों, हम समानतर शेडी के प्रथम N पदों का योग ग्याद करने का जो सूत्र है, उसे एक और विधी द्वारा देखते हैं, जिसे हम निगमन विधी कहेंगे, इसके लिए मान लीजिए समानतर शेडी का प्रथम पद A और सार्वंतर D है, इसलिए समानतर शेडी किस प्रकार लिखाएगी, प्रथम पद A, उसका दूसरा पद, प्रथम पद में सार्वंतर को जोडने पर प्राप्त होगा, और तीसरा पद, हमें मिलेगा, A धन 2D, और इसी प्रकार आगे यह समानतर शेडी है प्रथम शेडी है समानतर शेडी का N वापद हम देते हैं, A धन N-1 इंटू D से यह हमने पहले भी देखा है, कि किसी भी समानतर शेडी का जो N वापद है, वो होता है, A धन N-1 गुनेट D माना एसे इस समानतर शेडी के प्रथम N पदों का योग है, प्रथम N पदों का योग है, प्रथम N पदों का योग है, शेडी के उसको हम प्रथम N पदों का योगफल S N द्वारा वेक्ट कर रहे हैं तो इसे हम इस प्रकार लिखेंगे A धन, A धन D, A धन 2D और इसी प्रकार आगे ये हम N पदों तक सभी पदों को जोड़ रहे हैं तो इसका N वा पद यहां पर हम लिख सकते हैं अब इसके पहले का पद क्या होगा आप देखिए कि यहां पर देखिए A, A धन D, A धन 2D ये तीसरा पद है इस प्रकार हम यहां N वे पद तक आए हैं तो इसके पहले वाला जो पद होगा उसे किस प्रकार लिखा जाएगा उसे हम लिखेंगे A धन यहां पर यह N रिंड 1 है यहां यह उससे एक और कम होगा यानि कि N रिंड 2 गुनेद D यह हमारे N वे पद से पहले का N-1 वा पद है और N-1 वे पद में आपने N-1, N-1 किया इसलिए यहां पर क्या मिलेगा? N-2 चलिए अब यदि यह जो हमें योगफल मिला है इसके पदों को विपरीत क्रब में विपरीत क्रब में लिखने पर हमें मिलेगा अब राप्त होगा फिर से S-N बराबर हम विपरीत क्रब में लिखे रहे हैं इसलिए यह सबसे पहले लिखना होगा हम लिखेंगे A-धन N-2 गुनिद्डी धन उसके बाद यह पद आएगा A-धन N-2 गुनिद्डी धन इसी प्रकार आगे और फिर हम इसको जोडते चले जाएं तो पहले यह वाला पद आएगा A-धन 2D फिर A-धन D और इस विपरीत क्रम का हमारा जो अंतिम पद होगा वो होगा A इसे समी करण 1 और समी करण इसे 2 के रूप में अधनी देखें तो समी करण एक और 2 को 2 को पदों के अनुसार जोडने पर तो समी करण 1 और 2 को जब हम जोड़ेंगे तो इस पक्ष में हमें मिलेगा S-एन धन S-एन बराबर पदों के अनुसार हम जोड़ रहें तो जो पहले पद का A जो है वो हमारे विपरीत क्रम में इस पद के साथ जोड़ जाएगा A धन N रिनेक D इसे एक कोश्टक के लिए हम बार से निरुपित कर देते हैं दूसरा पद जो जुड़ेगा वो किस प्रकार होगा A धन D जो है वो जुड़ जाएगा A धन N रिन्दो और गुनित D से बिल्कुल इसी प्रकार आगे बढ़ने पर हमें मिलेगा A धन 2D बार से निरुपित करें और उसके बाद A धन यहाँ देखिए यह N माइनस 2 इंटो D है तो यहाँ लिखेंगे हम इसको N माइनस 3 इंटो D से प्लस आगे इसी प्रकार बढ़ते जाएं तो अब जो यहाँ पर हमें प्त राप्त होगा वो होगा A धन N रिन 2 जो है गुनित D यह प्त जो जुड़ेगा वो जुड़ जाएगा A धन D से और अंतिम प्त जो होगा वो होगा A धन N माइनस 1 इन्टू D जो है यह जुड़ जाएगा A से इस प्रकार हम पदों के अनुसार इसको जोड़ लेते हैं जोडने से हमें क्या प्राप्त होगा तो अब इसे हमल करते हैं हमें मिलेगा दो गुनित S N बराबर यहाँ पर देखिए कोश्टक को हल करते जाएंगे हम खोल कर हल करके लिखेंगे तो मिलेगा हमको यहाँ पर 2 A धन N रिन 1 गुनित D अगले पद में उसी प्रकार देखिए A जो है वो दो बार हमें दिखाई दे रहा है यहाँ पर भी हमें मिलेगा 2 A धन अब देखिए यहाँ पर D एक बार दिखाई दे रहा है और यहाँ पर रिन 2 D है इसे हल करने पर हमें क्या मिलेगा पुरा कोश्टक खोल के करा हूँ क्या हल करूँ कि डिरेक्ट लिखू ठीक है समझाना चाह रही थी अगले पद में देखिए यहाँ पर भी A जो है वो कोश्टक में खोलने के बाद हम इसे लिख सकते हैं 2 A और उसके बाद N-2 गुड़िद D है और 1 D यहाँ पर मिल रहा है इसे हल करने पर कितना मिलेगा N-1 गुड़िद D धन इसी प्रकार आगे हम इसे देखते जाएं तो हमें अंतिम पद जो मिलेगा वो है 2 A धन N-1 इंटो D जो हमारा ये जो समी करण है इसमें पदों की संख्या कितनी होगी इसमें हमारे कुल पद जो है वो N पद है तो इस समी करण के दाहिने पक्ष में पदों की संख्या N है तो हमें मिला 2 S N बराबर ये कितनी बार हुआ एक बार दो बार ऐसा ही हम कितने बात कह रहे है क्योंकि यहां N पद है तो ये कितनी बार मिलेगा हैंने हमें N बार यानि की N गुनेत 2 A धन N रिन एक गुनेत D तो S N का मान हमें मिल गया N बटे 2 2 A धन N रिन एक गुनेत D तो किसी समानतर श्रेड़ी के प्रतम N पदों का जो योगफल है वो इस सूतर द्वारा दिया जाता है हमने देखा कि किसी समानतर श्रेड़ी के प्रतम N पदों का योगफल S N बराबर हम देते हैं N बटे 2 2 A धन N रिन एक गुनेत D से इसे हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं हम लिख सकते हैं इसे 2 A को लिख सकते हैं A धन A धन N रिन एक और गुनेत D से अब यदि आप इस पर ध्यान दे तो ये क्या है किसी स्रेड़ी का N वापद तो इसे हम यहाँ पर लिखना चाहें तो हम लिखेंगे A और ये किसी श्रेड़ी का N वापद है जिसे हम A N से भी वेक्ट कर सकते हैं तो हमने देखा S N बराबर N बटे 2 A धन A N अब यदि किसी समानतर श्रेड़ी का यदि किसी समानतर श्रेड़ी में केवल N पद हो N ही पद हो तो N वापद क्या होगा उसका N वापद A N ही उसका कौन सा पद होगा वो ही उसका अंतिम पद होगा तो N वापद A N ही अंतिम पद होगा इसका मतलब AN जो है वो अंतिम पद L वो इसलिए अब इस SN को हम यहाँ पर यह जो स्वमिकरण हमें मिला इसे हम कैसे लिख सकते हैं SN बराबर N बटे 2 A धन इसकी जगे आ जाएगा Small N याने कि यदि हमें किस समांतर शेडी का प्रथम पद और अंतिम पद दिया हो और पदों की संख्या ग्याद हो तो इस सूत्री की साहता से हम उस समांतर शेडी के प्रथम N पदों का योगफल ग्याद कर सकते हैं जाने कि यदि हमें किसी समांतर शेडी के प्रथम जितने पदों का योगफल ग्याद करना है वो दिया हो और उसका प्रथम पद और अंतिप पद दिया हो तो इस सुत्री की साहता से हम उसका योगफल ग्याद कर सकते हैं